शीदर जी राकेर शी को पसंद नहीं आई है प्रदान मंत्री जी नौ साल कहने है अस्वल प्रदान मंत्री रहे और लेकिन एवीपी का दूसरा फैसला आया कि मोधी सरकार ने कड़े फैसले लिए ये लोगों का मानना है पहला फैसला आया था कि वो विश्वगरू बना दिय कि विश्वगरू ने दूसरा मोधी सरकार ने कड़े फैसले लिए एवीपी सी बोटर के सर्वे चलने हैं क्या लगता है नौ साल का पूरा प्रद्रिश आपको इस नौ साल में जो हमारे मूलभूत सूच कांक है दुनिया में ज्यादे तर मामलों में हम बहुत ही पीछे ग जाने के बाद शुरू हुई संस्थाएं नहीं है तो पहले से वो काम कर रही है पहले से दुनिया में प्रेस फ्रीडम का आकलन करती है और बहुत ही खतरनाक इस्थिति में जा रही है आज जब उनके नौवे साल पर हम बात कर रहे हैं तो उस समय उन्नीस विपक्षिदलों में यह मान के संसथ को और उनके कारिक्तर में को लिखा है कि देश में लोक्तंत्र के लिए बहुत कंभीर खत्रा है जो हमारा भारतियी भारती जैसपोरहै जिस में जो भी जिस लेफ्क इंटेलेक्टालि truck है उस में से अब इस जयारी टोडी किसी की नहीं है इन्सित्शскरो मुझे लाओ उन्हों रखें। उन्हों लगभक शही ने इस दोर में नौ सालों में दम तोड़ दिया है। हमारे अपने पेशे की तो खेरहारत आप जानते ही हैं। अब हम देखते हैं कि अब देश की आबादी में क्या हुआ। कई देशों में तानाशाह आये हैं दुनिया में तानाशाही की एक धारा ही है उन्हें से बहुत सारे लोगों के साथ कुछ सफलताएं भी जूड़ी होई है लेकिन हमारे यहां एक बहुत आजीव समस्या है कि सिर्फ एक छेत्र में छोड़के जिसको आप कह सकते हैं कि ऐसा प्रचार इस देश ने किसी प्रधानमंत्री का न कभी देखा न सुना न शायद भविश्य में किसी का देख सुन पाएगा कि जब सारी की सारी सरकार सारा का सारा कार्पुरेट हिस्सा जो सरकार के दबाव में रहता है और विभिन राज्य सरकारें जहां सरकार के अपनी प करदान मंत्री के हाथ पे नहीं थे जिसे पी एम के एरफंड है इस समय यह सब कुछ एक आदमी की एक अजीब सी छवी चमकाने में और उस तरह का सर्वेक्षण करने में जिसका भी आपने हवाला दिया हम विश्व गुरु है किस बात में विश्व गुरु है क्या चीज बना नया सिद्धान दे दिया है जिसको दुनिया उसके बिना उनियस्टी की पढ़ाई रुख जाएगी जिसका अगर विकास नहीं होगा जब हम हमारा कोई नहीं है हमारी कोई फिलोस्पेकल वैल्यू नहीं है हमारे जो सूच कांख है वो धरातल में है हम विश्व गुरु है विश्व जोकर है सच्चाई यह है कि दुनिया के सारे जो होश्यार देश है जो कि दुनिया व्यापार से चलती है दुनिया की मालिक तो मार्केट है वो जैसे कोई मार्केट वाला करता है कि अगर आपको एक अच्छा ग्रहक समझता है और उसके साथ एक मूर्ख ग्रहक भ कर देता है उन ठकुर सुहातियों को अगर आप विशुगुरू होना बता रहे हैं हो सकता है हो अब भारत में समस्या यह है कि अभी एक सर्वे अजनावं कश्या पिछले तीन दिन से चला रहे हैं जिसमें उन्होंने यह पूछा है उनकी बहुत बड़ी हैं आप जानते ही हैं चुकि वाज तक में हैं बहुत समय से एंकर है महिला है सुन्दर है वो सारे उनके साथ गुण है जिसकी वज़े से फॉलोइंग होनी चाहिए और बहुत ज्यादा उनकी है उन्होंने एक प्रश्ट पूछा कि 19 दलों ने जो संसत के इस कारिटर्म के नई संसत के कारिटर्म के बाइकॉट का फैसला लिया है इससे आप सहमत है असहमत है तो सहमत में समय 69 परसेंट लोग है करीब हाई लाख लोग क्रिटर पे इस में अब तक भाग ले चुके हैं अभी ये कारवाई चल रही है और सरकार के पक्ष में सिर्फ 31 परसेंट है क्रिटर समाज के उस हिस्से को रिप्रेजेंट करता है जिसमें हम मान सकते हैं कि आलोचना अत्मक विवेक एक हद तक है चुकि व तो जिन लोगों के पास ये प्रिवलेज है कि वो अपना एक अलोचना अत्मक विवेक रखते हैं उनमें सरकार समर्थक एक तसित धेंक कर द्वारा किये गए सर्वेक्षण में ये आ रहा है कि 69 परसेंट लोग इस सरकार को उसके इस फैसले को खारिज कर रहे हैं जैसे बह लोग की सर्वेक्षण एबीपी न्यूस सी बोटर के साथ जो कर रहा है उसका पूल कितना बड़ा है लेकिन ये पूल तो हमारे सामने पिछले तीन दिनों से अनवरत वो उनके प्रोफाइल पर लगा हुआ है अगले एक दिन और चलेगा तो मुझे तो लग रहा है कि कम से अधिवादी जकडन में फसे हुए देश थे जो 75 साल पहले आजाद हुए थे और अभी हम बहुत लंबा रास्ता हमें तै करना था तब हम उन बुराईयों से दूर हो पाते हम उसके कुछ हद तक हो रहे थे तब तक ये ब्रेक आ गया और इसने इतिहास, भूगोल, समाश सास्त्र, धर्मशास्त्र सब को उलट पलट के हमारे सामने रख दिया और संचार के जो आधुनिक साधन है, जो मुनिश्य को ज़्यादा विवेक शील बनाते, तार्किक बनाते, प्रश्नवाचक बनाते, उन सब का हरण कर लिया गया और वो प्रतिभा जो पैदा हो सकती थ उसको गर्भ में ही मार दिया गया, और इन सारे टूल्स का इस्तेमाल जनता के विरुद शुरू हो गया, सच्चा ही यह है, ऑक्सफेम के अनुसार हमारे देश की 50 फीसदी आबादी, देश की 3-4 फीसद दौलत पे जिन्दा है, और एक फीसद लोगों के पास देश की 50 फी कड़े हमारे सामने है, बेरुजगारी ने अब तो उसकी गिंती करना इस सरकार ने छोड़ दिया, जब उसका पिछला SSO का आकड़ा आया था जब बताया गया कि पिछले 50 सालों में इतनी बेरुजगारी की दर कभी नहीं थी, और जो हमारे मुंबई में जो CMIE वाले करते हैं, उनके अनुसारब इस देश में 35% काम करने लाएक आबादी ने यह मानना ही छोड़ दिया है कि उनको काम मिल सकता है, यह जो परिष्थिती है, यह तो अस्वाभाविक है, इसके अधार पे कोई अपने को इसके बावजूद कहे कि वो विश्व गुरु पता नहीं क्य हो रहा है, तो मैं उसे विश्व जोकर से अधिक क्या कहूंगा, वो भी एक बड़ा कठोर है जोकर, तो फिर भी असाता हो असाता ही तो रुलाने वाला है, देश में खुश ही नहीं है, जो यह जाचने वाला सूचकांग है, कि कितने फीसद मलुश्य आपके आबादी में स सबसे ज्यादा दुखी लोगों में से एक है, तो यह इन चीजों पर कैसे गर्व कोई कर सकता है, सिवाए उसके कि अगर उसको किसी किसम के दुश्प्रचार का शिकार न बना लिया गया हो, जिसमें हमारी आबादी के बहुत बड़े हिस्से को यह प्रचंड प्रचार करक और उससे पाई गई जबरन या ठगी हुई सहमती को सहमती बताके देश पे शाषन किया जा रहा है, यही मैं कहता हूगा.